नमस्कार, मैं रितेश कुमार, स्वागत है आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज का ये जो वीडियो है सभी anganbadi बहनों के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि poshan tracker ऐप ने फिर से एक नया अपडेट किया है और वो अपडेट है 10.3 का। तो 10.3 का जो नया वर्जन आया हुआ है इसमें आपको तीन नई नई अपडेटों के बारे में जानकारी देने वाला हूं। जैसे कि आप सभी anganbadi बहनों को काफ़ी समय से इंतज़ार था कि poshan tracker ऐप में डिलीट का ऑप्शन ऐड नहीं हो रहा था, तो फाइनली इस अपडेट के साथ डिलीट का ऑप्शन भी ऐड कर दिया गया है और साथ ही साथ दो नए और अपडेट आए हुए हैं, उन उन सभी के बारे में आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूं। और वीडियो आप सभी को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसी प्रकार से नए नए इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इस वीडियो को आप लोग अन्य anganbadi बहनों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे poshan tracker ऐप को अपडेट कर लिया है। यहाँ पे 10.3 का जो वर्जन आप लोग देख रहे हैं हमने अपडेट कर लिया है। आपको क्या करना है, सिंपली आपको प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे आपको अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा, आप लोग यहाँ से सिंपली अपडेट कर लीजिएगा। और देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे अपने poshan tracker ऐप को अपडेट करते हैं। अपडेट करने के बाद इसमें क्या-क्या नई-नई चीज़ें आई होती हैं उसके बाद ही आपको सारी जानकारी देते हैं। 23 नवंबर 2021 को ये अपडेट आया हुआ है और यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं कि इस poshan tracker ऐप में और क्या-क्या नया अपडेट किया गया है। तो मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन हो जाते हैं। तो आप लोग भी सिंपली अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन हो जाइएगा। लॉगिन हो जाने के बाद सबसे पहले आपको मैं यहाँ पे अपडेट दिखा देता हूँ कि जो यहाँ पे थ्री डॉट आप लोग देख रहे हैं, थ्री डॉट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको पहला अपडेट यहाँ पे देखने को मिलेगा, बेनिफिशरी रेड रेसल, यानी इस पे आप लोग क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप लोग उस पर क्लिक करके आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं न्यू इशू और रिसॉल्व, यानी कि जो लाभार्थी है अगर उसमें कोई भी समस्याएं आती है तो आपको यहाँ पे वो समस्या देखने को मिलेगा कि उस लाभार्थी में क्या समस्या आई हुई है। और यहाँ पे लिखा गया है रिसॉल्व, यानी कि उस समस्या को ठीक किया गया है या नहीं ठीक किया गया है उसका भी आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा कि जो लाभार्थी है उसमें जो समस्याएं चल रही थी, किसी भी प्रकार की समस्याएं हो सकती है, मोबाइल नंबर को लेकर, आधार नंबर को लेकर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे उसका समस्या का समाधान हुआ है या नहीं हुआ है आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद मैं आपको दूसरा अपडेट दिखाने वाला हूँ। फिर से हमको थ्री डॉट पे चले जाना है। थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे जो संसाधन वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं तो इस संसाधन वाले ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर देंगे तो इस पेज को भी फिर से नया रिफ्रेश करके यहाँ पे अपलोड किया गया है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जैसे ही रिसोर्स वाले ऑप्शन को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको अवेयरनेस वाले ऑप्शन में देख सकते हैं कि नया चेंजिंग किया गया है।
जैसे कि यहाँ पे जो ऑल लिखा गया है कि बारह पीडीएफ है और उसमें से जो जनरल है अवेयरनेस के बारे में उसमें से आठ पीडीएफ आप लोग यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रेग्नेंट वुमेन, लैक्टेटिंग वुमेन का दो पीडीएफ है और चाइल्ड केयर का एक पीडीएफ यहाँ पे मौजूद है। तो इस प्रकार से टोटल मिला के बारह जो पीडीएफ है वो आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं जनरल वाले पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसमें जनरल वाली जो कैटेगरी है उसमें आप यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। जो सामान्य जागरूकता है जैसे कि हाथों की साफ़ सफाई और प्रिवेंटिंग एनीमिया जो उसके बारे में जानकारी है वो आप लोग यहाँ से इसका पीडीएफ डाउनलोड करके आप लोग देख सकते हैं। तो सिंपली यहीं से अब आप लोग इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे वो बच्चों का ग्रोथ चार्ट है या फिर कोई भी चार्ट है, यहाँ से आप लोग इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे आने के बाद देखेंगे कि यहाँ पे जो मैनुअल्स है किस प्रकार से आपको लॉगिन करना है, अपना एम पिन कैसे चेंज करना है, जो मैनुअल्स दिया गया है उसको भी, उसका भी पीडीएफ आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फिर नीचे आएंगे तो यहाँ पे दिया गया है सर्क्यूलर्स नोटिफिकेशन। तो नोटिफिकेशन के बारे में भी कोई जानकारी आती है तो आप लोग यहाँ से नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप में क्या-क्या नोटिफिकेशन आया हुआ है। ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की तरफ से जो भी नोटिफिकेशन आते हैं वो आप यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए जो तीसरा मोस्ट इम्पोर्टेंट जो अपडेट है उसके बारे में अब आपको बताते हैं, जो आप सभी anganwadi बहनों को इंतज़ार था कि डिलीट का ऑप्शन ऐड हुआ है कि नहीं हुआ है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। और यहाँ पे जो भी लाभार्थी आप लोग देख रहे हैं वो सभी लाभार्थियों में डिलीट करने का ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं डिलीट कैसे करना है और किस कंडीशन में आपको डिलीट करना है। जैसे कि हमने यहाँ पे गर्भवती महिला का जो लिस्ट ओपन किया है, ओपन करने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन आप लोग जो देख रहे हैं उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग नीचे में देख सकते हैं कि डिलीट बेनिफिशरी का ऑप्शन ऐड हो चुका है। तो ये डिलीट बेनिफिशरी का जो ऑप्शन है वो आप लोग किसी भी लाभार्थी को डिलीट करना चाहते हैं तो अब यहाँ से आप लोग इजीली डिलीट कर सकते हैं। जैसे कि अब मान लीजिए किसी लाभार्थी को हमको डिलीट करना है तो यहाँ पे थ्री डॉट पे जाएंगे। थ्री डॉट पे जाने के बाद डिलीट बेनिफिशरी वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपसे पूछेगा कि data once deleted can not be recovered, click yes to continue, यानी कि आपका जो डाटा है एक बार डिलीट हो जाएगा तो फिर वो रिकवर नहीं होगा। तो कुछ कंडीशन है उसको ध्यान में रखते हुए आपको यहाँ पे डिलीट करना है। तो अगर आपको लाभार्थियों को डिलीट करना है तो यहाँ से इस बटन को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि अगर किसी लाभार्थी का डाटा हमको डिलीट करना है तो डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे हाँ पे क्लिक करेंगे तो वो लाभार्थी आपके पोषण ट्रैकर ऐप से हट जाएंगे। तो उसी प्रकार से यहाँ पे स्तनपान कराने वाली महिला का जो लिस्ट है उसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद थ्री डॉट पे जाएंगे। थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे भी देख सकते हैं स्तनपान कराने वाली महिलाओं का भी जो डिलीट बेनिफिशरी का ऑप्शन दिया गया है उस, उसको यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। तो इसी प्रकार से सभी जो लाभार्थी हैं उसमें डिलीट का ऑप्शन ऐड हो चुका है। जैसे कि मान लीजिए अगर कोई बच्चा तीन साल से ऊपर हो जाता है वो तो ऑटोमेटिक ही डिलीट हो जाता है। अगर मान लीजिए कि अगर किसी कंडीशन में आपको डिलीट करना है, जैसे कि वो लाभार्थी यहाँ पे है नहीं, वो गलती से इस उस लाभार्थी को यहाँ पे जोड़ दिए हैं, या फिर जिसको जोड़े हैं वो लाभार्थी यहाँ से चला गया है, जैसे कि जो बच्चे हैं उसको हमने यहाँ पे जोड़ दिया है और वो बच्चा बाहर चला गया है, यानी वो आने वाला नहीं है, तो उस कंडीशन में हम लोग यहाँ से डिलीट का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। तो बस इतना ही अपडेट था poshan tracker ऐप के 10.3 में। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को इस अपडेट के बारे में जान के काफ़ी अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अन्य anganbadi बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। तो आप सभी का हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।